दोस्तों Jio और Airtel के बीच में छिड़ चुकी है जंग। जी हाँ दोस्तों, दोनों लोग आपस में लड़ गए हैं। आखिर में खबर क्या है, जाहिर सी बात है जब आप इस वीडियो को पूरा देखोगे तो Jio को ही सपोर्ट करने वाले हो, क्योंकि Airtel ने जो मांग की है वो सही है या नहीं कमेंट करके आप बताइएगा। लेकिन आखिर में Jio और Airtel की लड़ाई क्यों शुरू हो गई और Trai का क्या कहना था इस लड़ाई में, क्योंकि सब मांग जो है वो Trai से ही की गई थी, मतलब Telecom Regulatory Authority of India. तो पूरा आखिर में बवाल क्या है बताऊंगा इस वीडियो में, जाने के लिए बने रहेगा। वीडियो को Like Share चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रिलायंस Jio की, तो आपको पता है रिलायंस Jio यहाँ पर हमें जो आईपीएल है वो दिखा रहा है बिल्कुल फ्री में Jio Cinema एप्लीकेशन के ऊपर, और वहाँ पर Jio Cinema को काफ़ी ज़्यादा लोग एंजॉय कर रहे हैं। मतलब पहले क्या होता था कि टीवी पे हम लोग आईपीएल को एंजॉय किया करते थे, बट अब क्या है Jio Cinema ऐप को अपने मोबाइल में मतलब इंस्टॉल करा और आपके जो आईपीएल है वो एंजॉय करना शुरू कर दिया। ऐसे ही सेम जो है स्मार्ट टीवी वाले यूज़र्स भी कर रहे हैं, जिनके पास स्मार्ट टीवी है, जो एंड्रॉयड टीवी है, वहाँ पर वो एप्लीकेशन इंस्टॉल के ले रहे हैं Jio Cinema का और डायरेक्ट जो आईपीएल है वो एंजॉय कर रहे हैं। इसके कारण दोस्तों जो Airtel का DTH है उसको कोई यूज़ नहीं कर रहा है। बेसिकली वहाँ पर जो गिरावट है वो Airtel को देखने को मिल रही है कहीं ना कहीं, इसीलिए यहाँ पर जो Airtel को है वो दिक्कत शुरू हो गई। बेसिकली दोस्तों Airtel ने यहाँ पर मांग कर लिया Trai से कि ये जो Jio Cinema ऐप है इस पर जो ब्रॉडकास्ट होने वाला जो कंटेंट है उसको रेगुलेट करना चाहिए। इसके लिए उन्होंने अनुरोध कर दिया Trai से कि भैया ये जो ब्रॉडकास्ट होने वाला जो कंटेंट है, जो Jio Cinema ऐप पे ये जो मतलब दिखा रहा है Jio, तो इसके ऊपर कुछ रेगुलेशन लाना चाहिए, कुछ रूल्स लाना चाहिए। Trai से ये मांग कर दिया Airtel ने। इतना ही नहीं, Airtel ने तो यहाँ पर Trai से ये भी कह दिया कि जो भेदभाव बर्ताव किया जा रहा है हम लोगों से, इसको भी आपको देखना होगा, इसके ऊपर भी नज़र रखें, इसका भी अनुरोध यहाँ पर Trai से किया है। और भेदभावपूर्ण की बात यहाँ पर क्यों हो रही है वो मैं आगे वीडियो में बताता हूँ। और जब यार Airtel ने शिकायत की Trai से, तो Trai ने यहाँ पर Jio से जवाब मांगा था पैराग्राफ के मतलब अनुसार। लेकिन भैया जब ये जवाब मांगा गया Jio से तो Jio भड़क गया, और Jio का भड़कना जो है वो लाजमी था। बेसिकली यहाँ पर Jio ने साफ साफ कह दिया कि जो Airtel है वो कहीं ना कहीं हम जो टैरिफ जो प्रोवाइड कर रहे हैं अपने कस्टमर को, और किफ़ायती टैरिफ जो प्रोवाइड कर रहे हैं अपने कस्टमर को, उसको लेकर बदनाम करने का ये प्रयास कर रहा है Airtel. रिलायंस Jio ने भैया Trai से ये भी कह दिया कि भविष्य में हम ऐसे ही मतलब अनुरोध नहीं चाहते हैं Airtel की तरफ से, और अगर ऐसा तुच्छ जो है वो शिकायत अगर फिर से Airtel से की जाती है तो भैया Airtel के ऊपर आपको कोई सख्त कार्रवाई करनी होगी। मतलब Jio ने यहाँ पर चेतावनी देने का अनुरोध किया है Trai से कि भैया Airtel को समझा लो, ये तुच्छ शिकायत वाली जो हरकतें कर रहा है ये ना करे। Airtel का कहना यह है कि अगर वन सर्विस है तो वन रेट होना चाहिए, इस प्रणाली के ऊपर यहाँ पर जो है वो काम होना चाहिए। सीधी सीधी बात कहूँ तो Airtel का कहना यह है कि अगर एक ही कंटेंट को अगर 2-3 जगह दिखाया जा रहा है तो उनका जो प्राइस है, क्योंकि सेम सर्विस है तो प्राइस भी अलग अलग प्लेटफॉर्म पे हो या कहीं पर भी हो तो सेम प्राइस भी होना चाहिए, मतलब सेम सर्विस सेम प्राइस। बात यहाँ पर यह आ रही है कि भैया Jio Cinema ने जो राइट्स हैं आईपीएल के वो पूरे के पूरे यहाँ पर ले लिए हैं डिजिटल राइट्स, और जो डिज्नी स्टार है उसको यहाँ पर जो है वो प्रसारण का अधिकार है। वो टीवी पे जो डिज्नी स्टार है वो यहाँ पर प्रसारण कर सकता है मैचेस को। जाहिर सी बात है कि अगर भैया Jio Cinema ऐप में हमें अगर मुफ्त में जो आईपीएल है वो देखने को मिलेगा तो कौन ही टीवी पे पैसा लगाकर वॉच करेगा। तो Trai के मतलब रूल्स एंड रेगुलेशन के अनुसार जो डिज्नी स्टार है उसको अपने हर एक कस्टमर से 19 रुपए का चैनल शुल्क जो है वो लेना पड़ता है, और अगर वो नहीं भी लेता है तो जो मंथली प्लान आता है वो भी 300 350 के आसपास टीवी चैनल्स का जो है वो प्लान आता है। कभी कभार तो उसमें डिज्नी स्टार का चैनल जो है वो इंक्लूडेड होता है, कभी कभी तो कस्टमर्स को अलग से 19 रुपए का जो है चैनल वो लेना पड़ता है। जाहिर सी बात है जहां पर लोग Jio Cinema में आराम से फ्री में कंटेंट को देख पा रहे हैं तो वहां पर कोई टीवी पे रिचार्ज करके 19 रुपए का एक्स्ट्रा रिचार्ज करके कोई क्यों ही टीवी के सामने बैठ के देखेगा, बल्कि मोबाइल में तो उनको आप कह सकते हो फ्री हैंड मिल जाती है सर्विस, मतलब वो कहीं पर भी बैठ के यूज़ कर सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं, चलते चलते, बैठे बैठे, लेटे लेटे। और टीवी के सामने मतलब पैसे देने के बाद कोई क्यों ही बैठेगा। और आजकल तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि स्मार्ट टीवीज चल गए हैं, तो मतलब टीवी में भी वो Jio Cinema को देख लेगा, ठीक है। तो नॉर्मल DTH service को कोई क्यों यूज़ करेगा। और आपको बताना चाहूँगा कि ज़्यादा संख्या में अभी भी इंडिया में Airtel का DTH use किया जाता है। और ये भी बता दूं कि मेरे घर में भी Airtel का ही DTH लगा हुआ है, लेकिन अब Airtel के DTH में कोई क्यों रिचार्ज करेगा जब सब कंटेंट जो है वो इंटरनेट पे ही अवेलेबल हो गया। और Jio का तो 5G भी अभी फ्री चल रहा है, Jio welcome offer के तहत 5G भी फ्री है, मतलब कंटेंट भी यहाँ पर जो फ्री मिल रहा है, डाटा भी जो है वो फ्री मिल रहा है। तो भैया Airtel और DTH services जो है वो कोई क्यों ही रिचार्ज करके अपना पैसा जो है वो इसमें डालेगा। अब आप कमेंट करके बताओ दोस्तों, क्या Airtel सही कह रहा है या फिर जो Jio कर रहा है वो सही कर रहा है। अगर देखो Jio की नज़रिए से देखो तो Jio भी अपने कस्टमर के लिए ठीक कर रहा है, वो तो मतलब कम दाम में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी सर्विस प्रोवाइड करना चाहता है, ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट देना चाहता है। आपके ओपिनियन क्या है ये जानना मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो कमेंट करके जरूर बताएगा कि आखिर में आपका क्या सोचना है, कौन है बेस्ट, Airtel या फिर Jio. तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके, शेयर करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि मैं रोजाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना ख्याल रखिएगा।